नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे M A R versus A L Z के बीच होने वाले मैच के बारे में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मैच की डिटेल्स के बारे में, पिच रिपोर्ट के बारे में, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में, आ, कुछ प्लेयरों के स्टैट्स मैं आपको दिखाऊंगा जिससे कि आपको अपनी एक विनिंग, खुद की विनिंग टीम बनाने में काफ़ी आसानी हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। और आखिर में ऑफकोर्स मैं आपको ड्रीम इलेवन की तीन विनिंग टीम्स दिखाऊंगा जिससे कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, साथ ही साथ आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं मैच की डिटेल से। इस सीरीज़ का नाम है fan code E C S T ten Sweden. मैं इस सीरीज़ की मैच नंबर अट्ठाईस है दोस्तों, और दोनों टीमों के नाम कुछ इस तरह से मास्त्रा versus L B Zalmi C F है, यानी M A R versus A L Z. तो वही अगर ये बात की जाए कि कब और कितने बजे मैच है तो ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई को ये मैच है साढ़े सात बजे रात शाम को, यानी आज ही के दिन ये शाम को साढ़े सात बजे मैच होने वाला है। वही अगर वेन्यू की बात कर लेते तो नॉर्बर्ग क्रिकेट ग्राउंड है दोस्तों। तो वही पिच रिपोर्ट की अब बात कर लेते तो पिच रिपोर्ट के अनुसार यहाँ पे बल्लेबाजी काफ़ी बढ़िया हो सकती है, यानी बैटिंग फ्रेंडली ये पिच है दोस्तों। पिछले कई मैचेस भी यहाँ पे अच्छी खासी बैटिंग हुई है दोस्तों। हमेशा की तरह यहाँ पे बैटिंग को ज़्यादा चांसेस है। हाँ, हाफ मैच में ज़रूर स्पेस गेंदबाजों को यहाँ पे मैच मदद मिल सकती है, लेकिन ज़्यादा मदद मिलने की चांसेस कम है। ले फिर भी अगर जो टीम टॉस जीतती है मुझे लगता है कि पहले गेंदबाजी बल्लेबाजी लेने का फैसला ले सकती है, क्योंकि अगर सच में अगर पेसर्स को यहाँ पे मदद मिल जाती है दूसरे इनिंग में तो फिर चेस करना यहाँ पे दिक्कत हो सकती है। इस वजह से जो भी टॉस जीतेगा ऑफकोर्स पहले बल्लेबाजी लेने का फैसला कर सकता है। अब बात कर लेंगे दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। अ, सबसे पहले बात करते हैं मास्ता की, मास्त्रा की प्रोबेबल इलेवन, तो वो कुछ इस तरह से रहेगी। Ajmal Raza, S Mustafa, Usman Warich, W Haider, S Ullah, F Waqas, Wasim ul Haq, K Ali, Sher Ali, Q Syed, Usman Arif. इस तरह से रह सकती है एम ए आर की प्रोबेबल इलेवन, या फिर आप इसे प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। अब बात कर लेंगे अल्बी जालमी सी एफ की, तो उनकी प्रोबेबल इलेवन कुछ इस तरह से रहेगी। Ismail Zia, F Chaudhary, A Khalil, Zia Alozai, T Masood, R Khan, Taj Hussain, Usman Iftika Iftikhar, Y Safi, Sami Khalil, A Khan, Zahid. तो ये होगी प्रोबेबल इलेवन ए एल जेड की, यानी इसे आप प्रेडिक्टेड इलेवन या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। तो मैं अब कुछ प्लेयरों के स्टैट्स आपको दिखा देता हूँ, जिससे कि आपको अपनी खुद की एक टीम बनाने में थोड़ी आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी। उसे हम हॉट पिक्स करने वाले हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं डब्लू हैदर की। जी हाँ दोस्तों, इन्होंने अब तक टूर्नामेंट में काफ़ी बढ़िया बल्लेबाजी की है और अब तक इनके बल्ले से 82 यानी बयासी रन निकल चुके हैं। तो काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल रहे हैं ये दोस्तों और अच्छे खासे फॉर्म में, तो ज़रूर इनको पिक करने की कोशिश कीजिएगा। उसके बाद एस उल्लाह की बात कर लेते तो he has scored twenty run and two wickets, मतलब इन्होंने अब तक अपने इस टूर्नामेंट में 20 रन बनाए। हाँ, 20 रन काफ़ी कम है लोग, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने दो विकेट्स भी निकाले हैं। और टी टेंट्स में विकेट्स का क्या महत्व है ये तो आपको सबको पता ही होगा, आ, क्या इम्पोर्टेंस है ये तो आपको पता ही होगा। आ, अब बात कर लेते हैं तीसरे और आखिरी प्लेयर की, तो वो है उस्मान अरीफ। इन्होंने भी काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन किया है, ऑलराउंडर प्रदर्शन किया है। इन्होंने भी अपने बल्ले से इकतालीस रन तो बनाई है, 41 रन तो बनाई है, साथ ही साथ इनको भी एक विकेट मिला है दोस्तों। टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा है इनका और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से कुछ हॉट पिक्स थे हमारे जिस जिन्हें हम अपने टीम में लेने की कोशिश भी करेंगे और आप भी ज़रूर अगर ज़्यादा टीम में लगा रहे तो इनको लेने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा। तो अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं टीम ड्रीम, ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है। साथ ही साथ आप ड्रीम इलेवन में ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग भी जीत सकते हैं। तो जिस तरह से आप देख रहे हैं तो यहाँ पे हम ड्रीम इलेवन के ऐप पे आ चुके हैं। तो अब चलते हम जिस का वीडियो बना रहे हैं उस मैच पे। जैसे कि आप पे देख रहे हैं आप, ये वो मैच है जिसका अभी हम वीडियो बना रहे हैं, M A R versus A L Z. तो आपने अब, अब तक हमें इस पर क्लिक करनी है और आपने अब तक इस पर इसकी टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट अ टीम करना है। मैं ऑलरेडी तीन टीम्स बना चुका हूँ, इसलिए मैं my team पर क्लिक करूँगा। एक एक टीम का एडिट करके आपको दिखाऊंगा किसको इसको लिया है मैंने और किसको क्या आखिर में ज़रूर दिखाऊंगा किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो सबसे पहले हम आ चुके हैं कीपर में। कीपर में हमारे पास दो ऑप्शन है दोस्तों, एस अली और एस मुस्तफ़ा। इन दोनों को अभी फ़िलहाल हम इस टीम में ले लेंगे क्योंकि दोनों ने बढ़िया प्रदर्शन किया है और अच्छी खासी बैटिंग भी कर रहे हो और कीपिंग भी अच्छी कर लेते हैं। तो अब इस इन दोनों को एस अली और एस मुस्तफ़ा को हमने इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद चलते बल्लेबाजी पर, तो इस, इस टीम में हमने चार बल्लेबाज चूज़ किए, वो है आर खान को लिया है, अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। डब्लू हैदर को भी लिया है, ये अब तक इस टूर्नामेंट में अच्छा खासा प्रदर्शन कर चुके हैं। उसके बाद ए खलील को लिया है, इस पर इन पर भी आप अच्छा खासा भरोसा कर सकते हैं, अच्छे प्लेयर है दोस्तों। उसके बाद है एफ वक्कास को हमने इस टीम में लिया है। तो इस तरह से ये चार बल्लेबाज हमारी टीम में हो चुके हैं। चलते हैं ऑलराउंडर पर, तो ऑलराउंडर में मैंने दो प्लेयरों को सिलेक्ट किया है, वो दोनों के दोनों इस टूर्नामेंट में अच्छी खासी अच्छे खासे पॉइंट दे रहे हैं और अच्छे खासे प्रदर्शन इनका जारी है। तो वो है एस उल्लाह और यू अरीफ को हमने इस टीम में शामिल किया है। दोनों ने दोन, दोनों भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों, आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। चलते हैं गेंदबाजी पर, तो गेंदबाजी में हमने एफ चौधरी को लिया है, ये भी काफ़ी अच्छे गेंदबाज है दोस्तों। उसके बाद एक खान जैद को लिया है, ये भी बढ़िया गेंदबाजी कर लेते हैं और इन दोनों को विकेट्स भी मिलते हैं दोस्तों। और तीसरे जो आखिरी गेंदबाज है वो ए रजा है। जी हाँ दोस्तों, अब तक इस टूर्नामेंट में इनका प्रदर्शन काफ़ी बढ़िया रहा है और अच्छी खासी गेंदबाजी कर रहे हैं, विकेटें भी ये निकाल रहे हैं, तो इन पर इनको भी हम इस टीम में ज़रूर शामिल करेंगे। इसके बाद अब आ, मैं कंटिन्यू पर क्लिक करूंगा और आपको दिखा दूंगा किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। तो कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और सबसे पहले कैप्टन मैंने बनाया आर खान को। जी हाँ दोस्तों, अच्छी बैटिंग करते हैं और अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद एस उल्लाह को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, अच्छे ऑलराउंडर है और अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों से, इसी वजह से मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, एस उल्लाह को कैप्टन और आर खान को वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ताकि एस उल्लाह अगर बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा पॉइंट मिले। इसी वजह से मैं इस तरह से उल्टा भी आपको कर, कर सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो इस टीम का एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, विकेट कीपर में हमारे पास दो ऑप्शन है, एस अली और एस मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा इन दोनों को हमने लिया है। उसके बाद हमने चार बल्लेबाजों को शामिल किया है, आर खान, ए खलील, उसके बाद डब्लू हैदर को लिया है और एफ वकास को लिया है। तो इस तरह से छः बल्लेबाज हम सोच सकते हैं कि हमारे पास है, क्योंकि दो कीपर और चार बल्लेबाजों को हमने लिया है तो ज़रूर छः बल्लेबाज हो गए हैं। उसके बाद दो ऑलराउंडर हमने लिए, एसुल्ला और you Arif को हमने इस टीम में चूज़ किया है। उसके बाद अब गेंदबाजी की बात कर लेते हो तो एफ चौधरी को लिया, ए राजा को लिया और ए खान जायद को लिया। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, तो आप इसे ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आप कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं तो एस उल्लाह को मैंने कैप्टन बनाया, अच्छे ऑलराउंडर है दोस्तों और अच्छा खासे पॉइंट अब तक दे चुके हैं और आगे भी दे सकते हैं, इसी वजह से मैंने इनको कैप्टन बनाया और बैटिंग और बॉलिंग दोनों में ये अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं क्योंकि ऑलराउंडर है। तो वही मैंने आर खान को वाइस कैप्टन बनाया, अच्छे बल्लेबाज है दोस्तों और ज़रूर आप इन पर दाव लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो इस तरह से काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों, ज़रूर आप ये ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को एडिट करके मैं आपको यहाँ पे दिखा देने वाला हूँ। तो इस टीम इस टीम में भी हम आ चुके हैं कीपर्स पर फिर से वही दो कीपर हम लेने वाले एस अली और एस मुस्तफ़ा को इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद हमने यहाँ पे तीन ही बल्लेबाजों को लिया है, आर खान को लिया है, डब्लू हैदर को लिया है और टी हुसैन को लिया है। इस बार टी हुसैन को लिया है हमने, तो आप तीन बल्लेबाज है दोस्तों। तो अब चलते हैं ऑलराउंडर पर। तो तीन बल्लेबाज लिए, उसकी वजह से हमारे पास एक ऑलराउंडर एक्स्ट्रा हम ले सकते हैं, तो उसी वजह से हमने यहाँ पे तीन ऑलराउंडर को शामिल किया है, एस उल्ला और यू अरीफ को तो लिया ही, लेकिन उसके साथ साथ हमने डब्लू यू आई हक को इस टीम में शामिल किया है। अच्छी अब तक अच्छा प्रदर्शन रहा है दोस्तों और अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इनको भी ले सकते हैं। अब चलते हैं गेंदबाजी पर। तो गेंदबाजी में एफ चौधरी को लिया है, वाई सफ़ी को इस बार टीम में शामिल किया है, लेकिन आगे जो है ए रज़ा को वापस इस टीम में शामिल किया है। तो इस तरह से ये टीम भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों। आप चाहे तो इसे ग्रैंड लीग के लिए या फिर स्मॉल लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने डब्लू हैदर को बनाया। सबसे बढ़िया बल्लेबाज आए हैं दोस्तों इस उनकी टीम से सबसे ज़्यादा अच्छी बैटिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं। और वाइस कैप्टन की बात करें तो यू अरीफ के लिए हमने वाइस कैप्टन किया है, ये फिर से ऑलराउंडर है दोस्तों, तो हमें बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, डबल पॉइंट मिल सकते हैं। तो इसी वजह से मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। फिर से कहूँगा अगर आप उल्टा भी करना चाहें तो कर सकते हैं, क्योंकि ऑलराउंडर ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं और बैट्समैन कम पॉइंट दे सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं इसी तरह रहने रहने देने वाला हूँ डब्लू हैदर को कैप्टन और एस यू अरीफ को वाइस कैप्टन। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। अब टीम प्रीव्यू एक बार करा दूंगा दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दो कीपर है हमारे पास, एस अली और एस मुस्तफ़ा फिर से हमारे टीम में है। उसके बाद हमने तीन ही बल्लेबाज इस टीम में शामिल किए, क्योंकि एक ऑलराउंडर एक्स्ट्रा लेना था हमें। आर खान को लिया, डब्लू हैदर को लिया, टी हुसैन को लिया। तो वही हमारे पास तीन ऑलराउंडर है, जैसे कि मैंने कहा एस उल्ला को, यू अरीफ को और डब्लू यू आई हक को हमने इस टीम में शामिल किया है। तो वही तीन गेंदबाजों में हमने चेंजेस किए, वाई सफ़ी को लिया, ए रज़ा को लिया और एफ चौधरी को लिया है। तो अच्छी खासी टीम है दोस्तों, ज़रूर आप इनको इस टीम को ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। कैप्टन मैंने बनाया डब्लू हैदर को, तो यू अरीफ को वाइस कैप्टन बनाया है। डब्लू हैदर काफ़ी बढ़िया बल्लेबाज है दोस्तों और अच्छे खासी बल्लेबाजी कर सकते हैं, तो इसी वजह से इनको मैंने कैप्टन बनाया। तो वही वाइस कैप्टन की बात कर लेते तो यू अरीफ को मैंने वाइस कैप्टन बनाया, क्योंकि एक ऑलराउंडर है दोस्तों, हमें बैटिंग और बॉलिंग में दोनों में ये अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, इसी वजह से मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। तो अच्छी टीम है दोस्तों, जरूर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी क्लोज कर लेते और देख लेते, तीसरी और आखिरी टीम को एडिट करके दिखा देता हूँ।
तो तीसरी टीम में हमने कीपिंग में थोड़ा चेंज किया है। यहाँ पे एक ही कीपर के साथ हम जाने वाले ताकि हमें बैटिंग में और ऑलराउंडर में ज़्यादा ऑप्शन मिल सके। तो हमने कीपिंग में यहाँ पे एस अली को ही लिया है, एस मुस्तफ़ा को इस टीम में ड्रॉप कर दिया है। तो अब चलते हैं बल्लेबाजी में। तो बल्लेबाजी में इन, इसकी वजह से हमारे पास चार ऑप्शन बन चुके हैं। आर खान और डब्लू हैदर को तो लिया ही है, उसके बाद ए खलील को भी लिया है और आखिरी जो बल्लेबाज है एफ वकास को भी इस टीम में शामिल किया है। तो काफ़ी बढ़िया है, चारों के चारों बैट्समैन ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं या फिर दाव भी लगा सकते हैं। अब चलते हैं ऑलराउंडर पर। तो तीन ऑलराउंडर हमारे पास है, एस उल्लाह को हमने लिया है और जेड अल्लोझाई को इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद यू अरीफ को भी इस टीम में शामिल किया है। तीन ऑलराउंडर हमारे पास है और आप इन तीनों पर भी भरोसा कर सकते हैं। आप अगर चाहे तो यहाँ पे अगर एक बल्लेबाज यहाँ पे आप कम करते हैं, लेकिन आपको करना होगा, इनको कम करना होगा। अगर ये कम करते हैं तो आप यहाँ पे ऑलराउंडर में आपके पास एक और है डब्ल्यू यू आई हक को हम इस टीम में शामिल कर सकते हैं, लेकिन बल्लेबाज आपके पास तीन ही रहने वाले उसकी वजह से, लेकिन ऑलराउंडर चार हो जाएंगे, यानी चार प्लेयर ऐसे हो जाएंगे जो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इसी तरह से अभी फ़िलहाल रहने देता हूँ। अब गेंदबाजी पर चलते हैं। ए खान सैयद को लिया है, उसके बाद मैंने ए रज़ा को भी लिया है और क्यू सैयद को इस टीम में शामिल किया है। तो अच्छे खासे बॉलर है दोस्तों और काफ़ी अच्छे अब तक दो प्लेयर काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर चुके हैं और अच्छी खासी विकेटें निकाल चुके हैं। ए खान जैद की मतलब इन, इनकी टीम की पहली मैच है, इस वजह से इनका पॉइंट अब तक नहीं है, लेकिन अच्छे प्लेयर है दोस्तों, ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम कैसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन मैंने यू अरीफ को बनाया, तो वाइस कैप्टन मैंने आर रजा को, ए रजा को बनाया, क्योंकि देख सकते हैं यू अरीफ एक ऑलराउंडर है फिर से, और ये हमें बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं, तो इसी वजह से मैंने इनको कैप्टन बनाया। और ए रजा काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, तो आप इन पर भी दाव लगा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं दोस्तों। काफ़ी 11% से भी ज़्यादा लोगों ने इनको वाइस कैप्टन बनाया, तो आप भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो एक बार टीम प्रीव्यू वापस से करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में हमारे पास इस बार एक ही ऑप्शन है, तो वो है एस अली को हमने इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद हमारे पास तीन बल्लेबाज है, चार बल्लेबाज भी ले सकते हैं आप, लेकिन उसके लिए आपको एक ऑलराउंडर कम करना पड़ेगा। लेकिन मुझे लगता है कि ऑलराउंडर ज़्यादा अच्छे बेटर का आपके लिए कर सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में। तो आर खान को मैंने लिया है बैटिंग में, ए खलील और डब्लू हैदर को, इस तीन तीनों को बैटिंग में लिया है। वही हमारे पास इस बार चार ऑलराउंडर है, जैसे कि आप देख पा रहे Z Alozai, S Ullah, U Arif, W U I Haq को हमने इस टीम में शामिल किया है। इस तरह से चार ऑलराउंडर है हमारे पास, ज़रूर आप इन पर भरोसा कर सकते हैं। उसके बाद तीन गेंदबाज है, ए खान, जाहिद, ए रजा और क्यू सैयद। तो काफ़ी बढ़िया टीम है दोस्तों। कैप्टन मैंने बनाया यू अरीफ को, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है और अच्छे खासे पॉइंट दे सकते हैं। वही वाइस कैप्टन मैंने बनाया ए रजा को, क्योंकि अब तक काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन रहा है गेंदबाजी में, विकेटें भी काफ़ी अच्छी मिली है, तो ज़रूर आप इनको भी कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इसलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, ज़रूर आप इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। मुझे लगता है कि स्मॉल लीग के लिए यूज़ मत कीजिएगा। तो ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। आखिर में फिर से यही कहूँगा, अगर आप इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन से भी अगर आप सहमत नहीं तो वो भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा दोस्तों, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। लेकिन उस जाने से पहले फिर से कहूँगा, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलिए। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।